हेलो फ्रेंड्स, आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ express js का फर्स्ट ट्यूटोरियल। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात यह आती है कि express js है क्या। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ, express js जो है वो नोड जेएस का एक फ्रेमवर्क है। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने क्या लिखा है, small express JS is small Node JS framework. मैंने यहाँ पे स्मॉल इसलिए लिखा है क्योंकि ये बहुत ही स्मॉल है, मतलब ज़्यादा इसके अंदर कुछ होता नहीं है। अगर आप express js इंस्टॉल करेंगे ना, तो केवल आपको एक पैकेज डॉट जेसन वाली फाइल मिलेगी और एक नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल फोल्डर मिलेगा, बस। इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। है फ्रेमवर्क ही, लेकिन ज़्यादा आपको कुछ मिलेगा नहीं। और इसमें आप अपने तरीके से किसी भी तरीके से कोडिंग कर सकते हैं, अपने हिसाब से, जहाँ मर्जी चाहें आप कुछ भी अपना रूल फॉलो करके अपना बना सकते हैं कोडिंग, ठीक है। अब जैसे कि मैं और फ्रेमवर्क और लैंग्वेज के फ्रेमवर्क की बात करता हूँ। जैसे कि आपने अगर पीएचपी की होगी तो आपने देखा होगा उसके अंदर एक लारावेल फ्रेमवर्क होता है, कोडिंगनेटर होता है, या केक पीएचपी होता है, वाई आई आई होता है, ठीक है। ये तो पीएचपी के फ्रेमवर्क हैं। ऐसी एक पाइथन में होता है जेंगो है, ठीक है। ऐसी और भी लैंग्वेज के फ्रेमवर्क्स होते हैं, ठीक है। तो जैसे लारावेल की बात समझ लीजिए, अगर जिन्होंने लारावेल कर रखी होगी वो मेरी बात समझ सकते हैं आसानी से। तो आप ये देखेंगे कि उन फ्रेमवर्क्स में क्या होता है, उसमें एक रूल्स होता है कि भाई ये कंट्रोलर का फोल्डर है, ये मॉडल का फोल्डर है, यहाँ पे आपको अपना मॉडल बनाना है, यहाँ पे आपको कंट्रोलर बनाना है, ये सारे रूल्स होते हैं ना, ठीक है। बहुत लंबा स्ट्रक्चर होता है ना, एक फोल्डर स्ट्रक्चर होता है ना, बट वो चीज़ यहाँ पे नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल सिंपल है, बहुत लाइट वेटेड है और सिंपल है, स्मॉल है। और फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता देता हूँ कि नोड जेएस के अंदर एक ये express js ही एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो सबसे ज़्यादा मार्केट में चलता है। अगर आप नोड जेएस में जॉब करना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए आपको यही express js फ्रेमवर्क ही सीखना चाहिए। वैसे और भी फ्रेमवर्क हैं, एक है नेस्ट जेएस, वो भी आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर कम्युनिटी वाइज अगर देखा जाए, मतलब ऐसे समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा यूजर्स जो होता है वो एक्सप्रेस का ही है, ठीक है। अभी आपने सुना भी होगा, मर्न का नाम सुना होगा। मर्न में क्या होता है, M for MongoDB, R for React, E for क्या होता है, एक्सप्रेस, एन फॉर नोड। तो ई का मतलब एक्सप्रेस है, इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि एक्सप्रेस जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला नोड जेएस का फ्रेमवर्क है।
अच्छा, इसके अलावा it is develop by Node JS foundation, इसे नोड जेएस फाउंडेशन वालों ने इसे डेवलप किया है। और इसका जो फर्स्ट रिलीज आया था वो 16 नवंबर 2010 में आया था। तो फ्रेंड्स, अब मैं थोड़ा सा ब्राउज़र पे चलता हूँ और आपको इसके बारे में और बताता हूँ। अब मैंने अपना ब्राउज़र ओपन कर लिया है। यहाँ पे सबसे पहले मैं सर्च करूँगा नोड जेएस का फ्रेमवर्क, मतलब ऐसा सर्च करूँगा कि top ten Node JS framework, ऐसा कुछ, ठीक है। देखिए ऊपर ही लिंक आ रहा है टॉप टेन नोड जेएस फ्रेमवर्क, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारी Website के लिंक मिलेंगे, किसी भी लिंक पे क्लिक कर लीजिएगा। ये देखिए सबसे पहले एक्सप्रेस का नाम आया। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि नोड जेएस के फ्रेमवर्क की जब बात आती है तो सबसे ज़्यादा चलने वाला जो फ्रेमवर्क है वो express js है। चलिए किसी और लिंक पे चलते हैं, रैंडमली किसी भी लिंक पे आप सर्च कर सकते हैं। ये देखिए express js, ठीक है। तो आप किसी भी लिंक पे ये वाला ऐसा सर्च करके देख लीजिएगा। तो सबसे ज़्यादा चलने वाला जो फ्रेमवर्क है नोड जेएस का वो express js ही है। अगर आप नोड जेएस में स्विच कर रहे हैं तो आपको यही फ्रेमवर्क सीखना चाहिए, ठीक है। वैसे नेस्ट जेएस भी बहुत चलता है, उसके फीचर्स बहुत ज़्यादा हैं express js के मुकाबले, ठीक है। उस वहाँ पे एक फोल्डर स्ट्रक्चर भी दिया जाता है कि यहाँ पे इसे इस तरीके से काम करना है, फीचर्स भी बहुत ज़्यादा हैं और कोडिंग भी आपको कम करनी होती है, फीचर्स बहुत ज़्यादा हैं। बट अगर मार्केट में जो इस समय चल रहा है वो एक्सप्रेस ही चल रहा है। अगर आप जॉब सर्च करेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको जॉब में आपको express js ही यूज़ करनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा कि आप नोड जेएस में अगर आ रहे हैं तो सबसे पहले आप फ्रेमवर्क सीखिए, तो express js ही सीखिए, ठीक है। चलिए अब इसके इसे इसको छोड़ते हैं, अब हम चलते हैं मेन अपने टॉपिक पे। अब हम सर्च करते हैं एक्सप्रेस। क्या है एक्सप्रेस? देखिए express js भी लिख सकते हैं और एक्सप्रेस भी लिख सकते हैं। देखिए express js लिख लीजिएगा तो सबसे पहले आपको express js की Website मिलेगी, इस पर ओपन कर लीजिएगा। या express js के बारे में लिखा हुआ है कि express js का करंट वर्जन कौन सा है, 4.18.1, ये इसका करंट वर्जन है। यहाँ पे बता रहे हैं express js फास्ट है, भाई फास्ट तो हो गई, जब यहाँ पर कुछ रूल स्ट्रक्चर तो है नहीं। अगर आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो आपको एक पैकेज डॉट जेसन फाइल मिलेगी, एक नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल फोल्डर मिलेगा, यही मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा। बाकी आप अपने किसी भी तरीके से कोडिंग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है अनओपिनिएटेड। अनओपिनिएटेड का मतलब ये हुआ कि आप अपने किसी भी तरीके से कोडिंग कर सकते हैं, मतलब express js खुद बता रहा है। मतलब जैसे होता नहीं है कि लारावेल वगैरह अगर आपने किया होगा तो उसमें एक कंट्रोलर फोल्डर होता है, एक मॉडल फोल्डर होता है, बहुत सारे फोल्डर्स मिलते हैं आपको स्ट्रक्चर। वहाँ आपको बताया जाता है कि आपको इस इस तरीके से कोडिंग करनी है, सब लोग उसी तरीके से करते हैं। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे आप अपने हिसाब से खुद अपना स्ट्रक्चर बना लीजिए और कर लीजिए कोडिंग, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने लिखा है अनओपिनिएटेड। इसके अलावा अगर आपको इंस्टॉल करना है तो ये कमांड है N P M install express dash dash save. Install में आप पूरा ना लिख के आप आई भी लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। और डैश डैश सेव इसका क्या मतलब है, तो मेन काम क्या होता है डॉट डॉट सेव का, पैकेज डॉट जेसन वाली फाइल में डिपेंडेंसी को अपडेट कर देना। बट यहाँ पे एक केस और भी है, अगर अब डिपेंड करता है कि आप एनपीएम का कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं। अगर आप एनपीएम का वर्जन 5 यूज़ कर रहे हैं या उससे लेस यूज़ कर रहे हैं तब आपको इस कमांड की ज़रूरत है। और अगर आप 5 से बड़ा वर्जन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो डॉट डॉट सेव की भी ज़रूरत नहीं है, अब ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट ये सेव करा देता है, ठीक है। तो इसकी रिक्वायरमेंट भी ख़त्म हो गई। इसके अलावा इसका ये ट्यूटोरियल दिया हुआ है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। यहाँ installation का इसका प्रोसेस लिखा हुआ है, कैसे क्या करते हैं, ठीक है। और इसमें कोडिंग वगैरह दे रखी है कि किस तरीके से कोडिंग करनी चाहिए, ये बता रहे हैं। अब देखिए इसमें क्या है, पॉपुलर फ्रेमवर्क। देखिए फ्रेमवर्क बिल्ट ऑन एक्सप्रेस, मतलब कहने का मतलब है एक्सप्रेस को यूज़ करके ये फ्रेमवर्क बनाए गए हैं। देखिए लिखा है several popular Node JS framework are built on Express. ये सारे और फ्रेमवर्क हैं, ये सब नोड जेएस के ही फ्रेमवर्क हैं, लेकिन ये express js की हेल्प से बने हुए हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, आप पढ़ सकते हैं। मैं बड़ा कर देता हूँ, ये देखिए लिखा है several popular Node JS framework are built on Express, ठीक है। ये सारे, ये भी नोड जेएस, इसमें से जो सबसे ज़्यादा चलता है वो ये वाला चलता है नेस्ट जेएस, ठीक है। ये भी नोड जेएस का फ्रेमवर्क है, ये बहुत चलता है। इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसकी साइट पर पहुंच जाएंगे। ये भी है, ये इसमें ले गया, गिट पे ले गया इसको, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी। तो फ्रेंड्स ये तो था इसका express js का Introduction. अब मैं अपने सिस्टम पे चलता हूँ, आपको इसको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ, एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। ऐसा करता हूँ, एक इसमें चला जाता हूँ, ई ड्राइव में आ गया, ठीक है। यहाँ पे एक फोल्डर बना लेता हूँ माई एक्सप्रेस, ठीक है। कहने का मतलब अब मैं आपके सामने express js को इंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ। मैंने क्या किया, अपने सिस्टम में ई ड्राइव के अंदर माई एक्सप्रेस नाम का पहले एक फोल्डर बनाया। उसके बाद मैं इसको सी एम डी करके ओपन करूँगा, कोड डॉट, अगर नहीं आता तो किसी को मैं क्लोज करके फिर से बता देता हूँ। देखिए फिर से गया, इस पर क्लिक किया, इसमें जाके आपको बस क्लिक करना है, जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से हो जाएगा। और उसके बाद सी एम डी लिख दीजिएगा, कुछ लोगों को नहीं आता इसलिए बता रहा हूँ। कोड डॉट लिखिएगा, कोड डॉट लिखने से क्या होगा, विजुअल स्टूडियो खुल जाएगा, विजुअल स्टूडियो कोड। अब यहाँ पे कर देते हैं यस, ठीक है। तो अभी ब्लैंक फोल्डर बना हुआ है, ठीक है। अब मैं इसको इंस्टॉल करूँगा, तो यहाँ पे मैं करता हूँ टर्मिनल, ठीक है। अब सबसे पहले मैं चेक करूँगा एनपीएम का वर्जन। उसके लिए मैं क्या करूँगा, एनपीएम माइनस वी, मेरे सिस्टम में एट वर्जन है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर फाइव से बड़ा वाला वर्जन है, ठीक है, तो डेड डैश सेव लिखने की ज़रूरत नहीं है, छोटे वाले वर्जन के लिए ज़रूरत है, ठीक है। तो अब हम इंस्टॉल करते हैं express js, ठीक है। मैं कमांड लिख के दिखाता हूँ, देखो पूरी तरह से सब कुछ आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए एन पी एम आई भी लिख सकते हैं और इंस्टॉल भी लिख सकते हैं ऐसे, और डेड डैश सेव, ठीक है। सेव इसलिए नहीं लिखना पड़ेगा, इसको मैं हटा देता हूँ, इसलिए नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि मेरे में एट वर्जन है, फाइव से बड़ा है, इसलिए इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। और इंस्टॉल के लिए आप पूरा इंस्टॉल लिखिए या आई लिख लीजिए, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो ये रही हमारी command N P M I express, ठीक है। अब मैं एंटर करूँगा, देखिए एंटर करने के बाद क्या होगा, यहाँ पे देखिए नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल फोल्डर बन गया और एक पैकेज डॉट जेसन फाइल बनी, और इसके अलावा कुछ भी नहीं मिला हमें, ठीक है। अब सब कुछ हमको यहाँ पे करना है, ठीक है। अब मान लीजिए सबसे पहले हमारा क्या काम होता है, हमें एक सर्वर रन करना होता है, सर्वर पे एक पेज रन करना होता है, ये करना होता है ना, होम पेज करना होता है, तो कैसे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको एक फाइल बनानी पड़ेगी, किसी भी नाम से बना सकते हैं, इंडेक्स डॉट जे एस के नाम से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं बनाता हूँ ऐप डॉट जे एस के नाम से, ठीक है। जब express js की बात आती है तो अधिकतर लोग ऐप डॉट जे एस के नाम से बनाते हैं। ऐप डॉट जे एस का मतलब ऐप से, उसका सेंस जो है ऐप से, हम लोग ऐप डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है। और कोई इसका कोई मतलब नहीं है, आप किसी भी नाम से बना सकते हैं, ठीक है। इसे हटा देता हूँ। अब यहाँ पर क्या करना होगा, हम हम कोडिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कॉन्स्ट एक्सप्रेस इक्वल रिक्वायर करेंगे, ठीक है। एक्सप्रेस को रिक्वायर करेंगे। यहाँ पे हम नाम कुछ भी डाल सकते हैं, एक्सप्रेस जगह कुछ भी लिख सकते हैं, बट रिक्वायर आपको एक्सप्रेस ही करना होगा, ठीक है। उसके बाद आ, मैं ऐप एक वेरिएबल और क्रिएट करता हूँ, ठीक है, इसको करेंगे। इसके बाद मैं ऐसा करता हूँ, एक पोर्ट बना लेता हूँ, ठीक है। पोर्ट मैं फाइव थाउजेंड ले लेता हूँ, ठीक है। इतना सब कर लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसके अंदर अब आपको यूआरएल बनानी है। तो यहाँ पर ये जो ऐप बनाया है ना, ऐप वेरिएबल क्रिएट किया है, ऐप डॉट गेट करना पड़ेगा, ठीक है। ये मेथड होते हैं हमारे, जैसे app dot get, app dot post, ठीक है। आपको जैसे जैसी रिक्वेस्ट बनानी है, ठीक है। ऐप डॉट, ठीक है, डिलीट, जो भी बनाने हैं आपको मेथड बनाइए, ठीक है। अभी हम इतना सब कुछ नहीं बना रहे हैं, इसको हम हटा देते हैं, ठीक है। अभी हम इतना बनाते हैं ऐप डॉट गेट। इसके अलावा इसके अंदर दो पैरामीटर होंगे। पहले पैरामीटर के अंदर रहेगा हमारा यूआरएल ऐसा, ठीक है, और दूसरे के अंदर रहेगा कॉलबैक फंक्शन इस तरीके से, और इसके अंदर रहेंगे रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स, ठीक है। ऐसे अगर आपको और बनाने हैं तो आप और भी बना सकते हैं, get about R E Q dot R E S, ठीक है। ऐसे जितने चाहो उतने बना लीजिए, ठीक है। और इसके अंदर आपको कोई मैसेज लिखना है तो आप कैसे लिखिएगा, R A S dot send, ठीक है। मैं लिख देता हूँ वेलकम दोस्त, ठीक है। यहाँ पे लिखता हूँ R E S dot send about us, ठीक है।
इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इसको लिसन करना होगा, ऐप डॉट लिसन, ठीक है। यहाँ पे भी दो पैरामीटर होते हैं, ठीक है। पहले आप लिखेंगे पोर्ट, दूसरा पैरामीटर आपकी मर्जी दीजिए या नहीं मर्जी मत दीजिए तो भी चलेगा, ठीक है। बट they देंगे तो आपको थोड़ा समझ में आएगा कि सर्वर चल रहा है नहीं चल रहा है, कैसा क्या है। ऐसे इस तरीके से एक कॉल बैक बना लीजिएगा, इसके अंदर आप कंसोल कर लीजिएगा, ये कोई ज़रूरी नहीं है बट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, आपकी नॉलेज के लिए है, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं हम सर्वर रनिंग, सर्वर रनिंग, ठीक है। और इसमें लिखते हैं हम, यहाँ डॉलर लगा लेते हैं, डॉलर ये रहा पोर्ट, ठीक है। अब इसको मैं सेव करा लेता हूँ और मैं इसको run करता हूँ। नोड, ये नोड कमांड होती है, इसके थ्रू run करेंगे हम app dot J S, server running five hundred, five thousand, ठीक है। अब हम यहाँ पे करेंगे लोकल होस्ट 5000, ये देखिए वेलकम दोस्त लिख के आ रहा है। इसके अलावा एक हमने अबाउट भी बनाया था, अबाउट लिखेंगे, देखिए अबाउट उसका पेज आ गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था, आज मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बताया है, बस आपको express js का Introduction दिया है और किस तरीके से express js को इंस्टॉल करते हैं, बस इतना बताया है मैंने आपको। और आज का वीडियो मैं यहीं तक रखूँगा। आपके मन में अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट्स के थ्रू मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको हेल्प कर दूँगा। और कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मेरे पिछले वीडियो पे बहुत ही कम कमेंट्स आए थे, इसीलिए मैंने वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा लेट कर दिया। मुझे लगा कि शायद किसी को ज़रूरत ही नहीं होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर करिएगा, और आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और एक बेल आइकन आता है, अगर उसे प्रेस करेंगे तो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेंगी, और इसको अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो फिनिश होता है, धन्यवाद, बाय बाय।